Hello friends, handmade creative corner में आपका स्वागत है। आज मैं आपके लिए बहुत ही खूबसूरत Thalposh लेकर के आई हूँ। देखिए बहुत ही प्यारी इसकी डिज़ाइन है। इसे आप कई कलर के कॉम्बिनेशन से बना सकती हैं। आपके पास जो थोड़ी थोड़ी बची हुई ऊन हो उसको लेकर के आप ये Thalposh तैयार कर सकती हैं। बहुत ही खूबसूरत है Thalposh है। देखिए कितना प्यारा इसका लुक आ रहा है। तो अगर आपको आज की वीडियो पसंद आई हो तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिएगा। अगर आप मेरे चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो सबसे पहले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। पास में जो बेल आइकन है इसे ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि मेरे आने वाली न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल सके। और प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको ये Thalposh कैसी लगी। और अगर आप मुझसे कुछ भी पूछना चाहती हैं तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिख करके आप मुझे पूछ सकती हैं। मैंने अपने चैनल पर और भी बहुत सारी Thalposh की वीडियो अपलोड कर रखी हैं, एक से बढ़कर एक Thalposh है। तो अगर आप मेरी वो Thalposh देखना चाहती हैं तो सर्च में आप जा करके Handmade Creative Corner लिखिए, उसके आगे Thalposh लिख दीजिए तो मेरे Thalposh की सारी वीडियो ओपन हो जाएंगी। आप जा करके वहाँ पे जो Thalposh देखना चाहे उसकी वीडियो आप पूरी देख सकती हैं। तो चलिए फिर बनाना स्टार्ट करते हैं। देखिए मेरे पास ये काफ़ी सारी बची हुई ऊन रखी हुई थी तो उसका मैंने यूज़ करके इस Thalposh को बनाया है। तो आपके पास जो भी थोड़ी थोड़ी ऊन बची हुई है उसे आप इसे यूज कर सकते हैं, कई कलर के कॉम्बिनेशन से Thalposh को बना सकती हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ पर चेन बनाएंगे। तो यहाँ पे हम गांठ लगाने के बाद हम पहले चेन बनाना स्टार्ट करेंगे। देखिए हमने गांठ लगा ली। अब यहाँ पे हम छः चेन बनाएंगे, एक दो तीन चार पाँच छः। छः चेन बनाने के बाद अब हम फर्स्ट चेन में डालेंगे क्रोशिया को बिना कोई लूप लिए और उसमें से एक बार में हम दोनों फंदों को निकाल लेंगे। स्लिप स्टिच बनाएंगे तो इस तरह से हमारा एक सर्कल बन करके तैयार होगा छोटा सा। अब यहाँ पे हम फिर तीन चेन बनाएंगे। ये जो तीन चेन बनाएंगे as a double crochet count होगी और इसमें अब हमें ग्यारह डबल क्रोशिया में बनानी है। तो तीन चेन को मिला के बारह डबल क्रोशिया हो जाएगी, यानी सर्कल में हमें बारह डबल क्रोशिया बनानी है। तो तीन चेन हमने बना ली, as a double crochet count होगी। अब यहाँ पे ग्यारह डबल क्रोशिया बनाएंगे। तो डबल क्रोशिया बनाने के लिए हम क्रोशिया पे लूप लेंगे, सर्कल के अंदर डालेंगे क्रोशिया को, फिर बाहर आएंगे, क्रोशिया पे तीन फंदे होंगे, दो फंदे एक बार में निकालेंगे, फिर दो फंदे एक बार में निकालेंगे। ये हमारी डबल क्रोशिया कहलाती है। तो इस तरह से हम यहाँ पे टोटल ग्यारह बार हम डबल क्रोशिया निकाल लेंगे। तो चेन को मिला के हमारे यहाँ बारह डबल क्रोशिया सर्कल में बन जाएगी। तो आप अगर इसे इसको और बड़ा बनाना चाहती हैं तो यहाँ पे आप सोलह या अट्ठारह या बढ़ा के भी आप यहाँ पे बना सकते हैं। तो इससे आपका Thalposh और बड़ा चौड़ा बनेगा। तो यहाँ पे हमने बारह ग्यारह डबल क्रोशिया हमने निकाल ली तीन चेन बनाने के बाद।
बहुत ही आसान है Thalposh है, डिज़ाइन भी बहुत आसान है, इसे कोई भी बिगिनर बहुत आसानी से बना सकता है। और ये Thalposh एक से डेढ़ घंटे में आसानी से बन करके तैयार हो जाती है। देखिए हमने यहाँ पे डबल क्रोशिया हमने बना ली है, ग्यारह डबल क्रोशिया। अब जब हमने स्टार्टिंग में यहाँ पे तीन चेन बनाई थी तो नीचे से हम काउंट करेंगे और ऊपर की फर्स्ट वाली चेन चेन होगी उसमें हम डाल करके बिना लूप लिए डालेंगे और एक बार में इसको निकाल लेंगे। तो ये क्लोज हो जाएगा हमारा, एक राउंड हमारा कंप्लीट हो, हो चुका है। अब इस राउंड में यहाँ पे हम पांच चेन बनाएंगे, एक दो तीन, ये डबल क्रोशिया के लिए होगी, दो चेन बीच में गैप देने के लिए। टोटल पांच चेन बनाएंगे स्टार्टिंग में। और जितनी भी चेन नीचे दिख रही है सब पे हम पे एक एक डबल क्रोशिया में बनानी है। दूसरी वाली चेन पे हम यहाँ पे एक डबल क्रोशिया हम बनाएंगे और फिर दो चेन लेंगे, फिर नेक्स्ट जो उसके चेन है उस पर हम एक डबल क्रोशिया हम बनाएंगे, फिर दो चेन लेंगे, फिर उसके नेक्स्ट वाली चेन पे फिर एक डबल क्रोशिया बनाएंगे। इसी तरह से नीचे जितनी बारह हमने डबल क्रोशिया बनाई बनाई थी तो सभी पे हम एक एक हम डबल क्रोशिया बना लेंगे, दो दो चेन लेकर के, फिर एक डबल क्रोशिया बनानी है हमें नेक्स्ट चेन में। इस राउंड को हमें इसी तरह से कंप्लीट करना है। देखिए पूरी रो हमने इसी तरह से बना लिया है। जब लास्ट में आएंगे फिर दो चेन लेकर के, और जो तीन चेन मैंने स्टार्टिंग बनाई थी तो पाँच चेन बनाई थी तो नीचे से हम काउंट करेंगे, तीसरी चेन पे हम डाल के स्लिप अच्छे से क्लोज कर देंगे इसको। तो इस तरह से लुक आएगा बन करके। ये हम उनको यहाँ पे कट कर देंगे और उसके बाद यहाँ पे दूसरी उनको हम जोड़ेंगे। इस तरह से हम यहाँ पे गांठ लगा लेंगे और फिर यहाँ पे हम ऊन जोड़ेंगे, वो हम गैप में जोड़ेंगे, जो दो चेन का हमने गैप दिया है वहाँ पे हम उनको जोड़ेंगे। और यहाँ पे फिर हम तीन चेन बनाएंगे और इसके अंदर हम तीन डबल क्रोशिया हम निकालेंगे इस गैप में। टोटल चार डबल क्रोशिया हो जाएगी। तीन चेन बनाया हमने, फिर तीन डबल क्रोशिया और निकालेंगे तो चेन को मिला के यहाँ पे हमारी चार डबल क्रोशिया हो जाएगी। फिर एक चेन लेंगे, फिर नेक्स्ट जो दो चेन वाला गैप है उसमें डाल के फिर हम चार डबल क्रोशिया यहाँ पे निकाल लेंगे। तो यहाँ पे जो गैप दिख रही है दो दो चेन वाली गैप जो बीच में है डबल क्रोशिया के बाद, तो उसमें हमें वर्क करना है। तो वहाँ पे हमें चार डबल क्रोशिया निकालनी है, चार डबल क्रोशिया बनाना है, फिर एक चेन लेना है, फिर नेक्स्ट गैप में फिर चार डबल क्रोशिया बनानी है, फिर एक चेन लेना है। तो इसी तरह से इस रो को हमें कंप्लीट करना है। एक डबल क्रोशिया, दो डबल क्रोशिया, तीन और ये चार डबल क्रोशिया होगी। गैप में हमने चार डबल क्रोशिया बना ली। फिर एक चेन लेंगे, उसके बाद फिर नेक्स्ट गैप में एक चेन लेने के बाद फिर नेक्स्ट गैप में फिर हम चार डबल क्रोशिया बनाएंगे। तो इस तरह से इसका लुक आएगा। तो इसी तरह से इस रो को हम कंप्लीट करेंगे। देखिए फ्रेंड्स, रो बना के हमने कंप्लीट कर ली। तो ये जो चार चार का हमने पैटर्न बनाया है टोटल, ये हमारा बारह पैटर्न होगा। यहाँ पे हमने फिर एक चेन लेकर के चार डबल क्रोशिया बनाए, फिर एक चेन लेकर लास्ट में फिर इसको स्लिप स्टिच से हमने क्लोज कर दिया। फिर ऊन को हमने कट कर लिया है। अब हम यहाँ पे दूसरा ऊन जोड़ेंगे। तो जो गैप है यहाँ पे, इसी गैप में हम ऊन को जोड़ेंगे। आप किसी भी गैप में से स्टार्ट कर सकते हैं जोड़ करके उनको। तो यहाँ पे गांठ लगाने के बाद फिर हम यहाँ पे तीन चेन बनाएंगे और इस गैप में एक डबल क्रोशिया निकालेंगे। तो हमें हर गैप में अब दो दो डबल क्रोशिया में निकालनी है। फिर यहाँ पे हम तीन चेन लेंगे, फिर नेक्स्ट वाली गैप में फिर हम डाल के फिर हम दो डबल क्रोशिया निकालेंगे। तो एक डबल क्रोशिया हो गई और ये दो डबल क्रोशिया इस तरह से आएगा। फिर तीन चेन लेंगे, फिर नेक्स्ट गैप में डाल के फिर दो डबल क्रोशिया निकालेंगे। तो इस रो को इसी तरह से कंप्लीट करेंगे। तीन चेन लेना है, फिर गैप में जो चार डबल क्रोशिया बनी है उसके बाद में हमने एक चेन का गैप लिया है, उसमें हम डाल करके दो डबल क्रोशिया हम बनाएंगे। फिर तीन चेन लेंगे, फिर नेक्स्ट गैप में फिर दो डबल क्रोशिया बनाएंगे। तो ये रो इसी तरह से कंप्लीट होगी। मैं आपको कंप्लीट करके दिखाती हूँ। ये देखिए मैंने रो कंप्लीट कर ली है। इस तरह से इसका लुक आएगा। अब लास्ट में फिर हम तीन चेन लेकर के और इसको फिर स्लिप स्टिच से क्लोज़ करेंगे। तीन चेन ले लिया। स्टार्टिंग में जब हमने यहाँ पे तीन चेन बनाया था तो उसकी फर्स्ट वाली चेन में डाल करके हम यहाँ पे स्लिप स्टिच से इसको क्लोज़ कर देंगे। फिर यहाँ पे हम इस ऊन को हम कट कर लेंगे। फिर जो एक गैप दिख रही है तीन चेन वाली, इसमें हम ऊन को हम जोड़ेंगे। यहाँ पर हम गांठ लगा लगा लेंगे ऊन को जोड़ करके। और अब हम यहाँ पे दो डबल क्रोशिया, एक चेन और दो डबल क्रोशिया हम बनाएंगे। तो तीन चेन हमने बना ली। उसके बाद फिर हम यहाँ पे एक डबल क्रोशिया निकालेंगे। तो दो डबल क्रोशिया हो गया। उसके बाद फिर हम एक चेन लेंगे, फिर इसमें फिर हम दो डबल क्रोशिया निकालेंगे।
इसके बाद फिर हम दो चेन बनाएंगे, फिर नेक्स्ट गैप में फिर हम निकालेंगे दो डबल क्रोशिया, फिर एक चेन बनाएंगे, फिर दो डबल क्रोशिया निकालेंगे। फिर दो डबल क्रोशिया हो गई, फिर एक चेन बनाया, फिर इसी गैप में फिर हम दो डबल क्रोशिया और निकालेंगे। उसके बाद फिर हम यहाँ पे दो चेन बनाएंगे, उसके फिर नेक्स्ट गैप में फिर दो डबल क्रोशिया, एक चेन और दो डबल क्रोशिया निकालेंगे। इस रो को इसी तरह से हमें कंप्लीट करना है। दो चेन बनाना है, फिर जो नेक्स्ट गैप आएगी उसमें हमें दो डबल क्रोशिया बनानी है, फिर एक चेन बनाना है, फिर दो डबल क्रोशिया बनानी है। तो इस तरह से इसका लुक आएगा। इस रो को हमें इसी तरह से हमें कंप्लीट करना है। तो देखिए रो हमने कंप्लीट कर ली। यहाँ पर ये भी जो हमने पैटर्न बनाया है टोटल बारह पैटर्न बन करके तैयार हुआ है बीच में। और फिर हम यहाँ पे उनको कट करके अब हम फिर दूस-, दूसरा कलर हम जोड़ेंगे। यहाँ पे हर रो में हमें गैप में ही वर्क करना है, तो गैप में ही हम यहाँ पे दूसरे कलर को हम जोड़ लेंगे। दूसरा कलर जोड़ने के बाद देखिए हमने यहाँ पे जोड़ लिया है गैप में। अब फिर हम यहाँ पे तीन चेन बनाएंगे। अब इस गैप में हमें निकालनी है तीन डबल क्रोशिया, फिर एक चेन और फिर तीन डबल क्रोशिया हमें हर गैप में निकालनी है। तो चेन को मिला के यहाँ पे दो डबल क्रोशिया हो गई, फिर एक डबल क्रोशिया और निकालेंगे, तो तीन डबल क्रोशिया, और फिर यहाँ पे एक चेन बनाने के बाद फिर हम इसी गैप में तीन डबल क्रोशिया और निकालेंगे। ये मैं तीन डबल क्रोशिया हो गई, तो तीन डबल क्रोशिया, एक चेन और तीन डबल क्रोशिया इस गैप में हमने निकाल ली है। अब इसके बाद फिर हम तीन चेन लेंगे और फिर नेक्स्ट गैप में फिर हम निकालेंगे तीन डबल क्रोशिया, फिर एक चेन और तीन डबल क्रोशिया, फिर तीन चेन लेंगे, फिर नेक्स्ट गैप में तीन डबल क्रोशिया, एक चेन और तीन डबल क्रोशिया निकालेंगे। तीन डबल क्रोशिया हो गई, फिर एक चेन लेंगे, फिर इसमें फिर तीन डबल क्रोशिया इसी गैप में फिर निकालेंगे, एक दो तीन डबल क्रोशिया। अब इसके बाद फिर हम तीन चेन बनाएंगे, एक दो तीन, फिर नेक्स्ट गैप में फिर हम यहाँ पे बनाएंगे फिर तीन डबल क्रोशिया, एक चेन और तीन डबल क्रोशिया। इसी तरह से इस रो को हमें कंप्लीट करना है।
तो देखिए रो हमने कंप्लीट कर ली है। इस तरह से इसका लुक आएगा बनने पर। अब यहाँ पे फिर हम उनको कट कर लेंगे, जिसमें फिर जो गैप है तीन चेन वाली, उस गैप में फिर हम दूसरे कलर को हम जोड़ेंगे यहाँ पे। अब इस गैप में हम तीन चेन बना करके फिर इसमें हम तीन डबल क्रोशिया निकालेंगे। तो चेन को मिला के हमारे यहाँ चार डबल क्रोशिया हो जाएगी। अब हमें फिर यहाँ पे जो गैप है उसमें हमें काम करना है। ये हो गया हमें तीन डबल क्रोशिया। चेन को मिलाया, काउंट किया तो यहाँ पे चार डबल क्रोशिया हो गई। फिर यहाँ पे दो चेन बनाएंगे, फिर इसमें फिर हम चार डबल क्रोशिया और निकालेंगे। इस गैप में हमें चार डबल क्रोशिया, फिर दो चेन, फिर चार डबल क्रोशिया बनानी है। तो इस तरह से इसका लुक आएगा। अब यहाँ पे हम तीन चेन बना करके नेक्स्ट गैप में आएंगे। तो आप इस तरह से इसको चेन बनाने के बाद देख लीजिए कि आप दूसरे गैप में आने के लिए आपको कितने चेन की रिक्वायरमेंट है। आसानी से आप वहाँ पर कितने चेन पे आप पहुँच सकती हैं। अब यहाँ पे फिर हम चार डबल क्रोशिया, फिर दो चेन, फिर हम चार डबल क्रोशिया बनाएंगे। लूप को थोड़ा हम लंबाई लेकर के हम बनाएंगे डबल क्रोशिया जब हम बनाएंगे तो। तो चार डबल क्रोशिया हो गई। फिर दो चेन बनाएंगे, फिर इसी में फिर हम चार डबल क्रोशिया और निकालेंगे। इस तरह से इसका लुक आ रहा है। फिर हम तीन चेन लेंगे, फिर नेक्स्ट गैप में आ जाएंगे, फिर वहाँ पे हम चार डबल क्रोशिया, दो चेन और चार डबल क्रोशिया बनाएंगे, फिर तीन चेन लेके फिर नेक्स्ट गैप में आ जाएंगे। इस रो को हमें इसी तरह से हमें कंप्लीट करना है। तो हमें हर रो में हमें गैप में ही हम काम कर रहे हैं। जो हमने डबल क्रोशिया हम बुन रहे हैं उसमें हमें कोई वर्क नहीं करना है। जो हम दो चेन या एक चेन का जो हम गैप दे रहे हैं उसी में हमें हर रो में हमें काम करना है।
देखिए हमने बना के हमने कंप्लीट कर लिया है इस रो को। देखिए कितना प्यारा लुक आ रहा है Thalposh का। तो आप इसे कि, किसी भी कलर के कॉम्बिनेशन से आप इसे बना सकती हैं। बहुत ही खूबसूरत Thalposh बन करके तैयार होगा आपका। अब हम यहाँ पे उनको कट कर लेंगे और फिर हम दूसरे कलर की उनको हम जोड़ेंगे। देखिए यहाँ पे फिर हमने गैप में हमने यहाँ पे दूसरे कलर की उनको हमने जोड़ लिया है। अब यहाँ पे फिर हम तीन चेन बनाएंगे और एक डबल क्रोशिया हम बनाएंगे। एक दो तीन, तीन चेन बनाने के बाद फिर इस गैप में फिर हम एक डबल क्रोशिया बनाएंगे। अब हम यहाँ पे जो हमने नीचे में यहाँ पे जो हमें पैटर्न दिख रहा है, यहाँ पे हमने जो हमने चार डबल क्रोशिया फिर दो चेन बनाया है, तो जो दो चेन का गैप दिया है वो उसमें भी हमें यहाँ पे दो डबल क्रोशिया निकालनी है। ये दो डबल क्रोशिया हो गई। तो हम दो डबल क्रोशिया बनाएंगे, फिर तीन चेन लेंगे, फिर नेक्स्ट जो गैप है उसमें डाल के फिर हम दो डबल दो डबल क्रोशिया निकालेंगे, फिर तीन चेन लेंगे, फिर जो हमने चार डबल क्रोशिया के बाद जो हमने दो चेन बनाया है उसमें फिर हम दो डबल क्रोशिया निकालेंगे। तो इस रो में हम यहाँ पे जो हमारा ये जो नीचे हमने जो चार डबल क्रोशिया फिर दो चेन चार डबल क्रोशिया बनाई है, तो उसके बीच में भी हम यहाँ पे जो गैप दिया हमने दो चेन का, उसमें भी हम यहाँ पे डबल क्रोशिया हम निकाल रहे हैं, दो डबल क्रोशिया। फिर दो डबल क्रोशिया निकालने के बाद फिर हम तीन चेन बनाएंगे, फिर यहाँ पे जो दो चेन वाली गैप है इसमें भी हम दो डबल क्रोशिया निकाल लेंगे, फिर तीन चेन बनाएंगे, फिर जो दो पैटर्न के बाद यहाँ जो गैप है उसमें हम डाल के दो डबल क्रोशिया निकालेंगे। तो इसी तरह से इस रो को हमें कंप्लीट करना है। मैं आपको कंप्लीट करके दिखाती हूँ। देखिए इस रो को हमने कंप्लीट कर लिया है, इस तरह से इसका लुक आया है। देखिए कितना प्यारा इसका लुक आ रहा है। बहुत ही आसान है इसे बनाना और इसे आप आराम से एक से डेढ़ घंटे में कंप्लीट कर सकती हैं। अब हम यहाँ पे उनको हम कट कर लेंगे और हम यहाँ गैप में दूसरे कलर के उनको हम जोड़ करके फिर यहाँ पे हम तीन चेन बनाएंगे। अब इस गैप में यहाँ पे हमें तीन चेन बनाने के बाद हम दो डबल क्रोशिया बनाएंगे, तो तीन चेन को मिला करके यहाँ पे तीन डबल क्रोशिया हो जाएगी। उसके बाद फिर हम एक चेन बनाएंगे, फिर तीन डबल क्रोशिया इसी गैप में और निकालेंगे। तो यहाँ पे हमें तीन डबल क्रोशिया, एक चेन और तीन डबल क्रोशिया में बनानी है।
हर गैप में। ये तीन चेन को मिला के यहाँ पे तीन डबल क्रोशिया हो गई। ये तीन चेन बनाया था, फिर दो डबल क्रोशिया, तो तीन डबल क्रोशिया हो गई। फिर यहाँ पे हम एक चेन बनाएंगे और फिर तीन डबल क्रोशिया हम इसमें और निकालेंगे। एक डबल क्रोशिया, दो और ये तीन। तो यहाँ पे तीन डबल क्रोशिया, एक चेन और तीन डबल क्रोशिया इस गैप में हमने बना लिया है। फिर यहाँ पे हम एक दो, दो चेन लेंगे, फिर नेक्स्ट गैप में फिर हम निकालेंगे तीन डबल क्रोशिया, एक चेन और तीन डबल क्रोशिया। फिर दो चेन लेंगे, फिर नेक्स्ट गैप में फिर निकालेंगे तीन डबल क्रोशिया, एक चेन और फिर तीन डबल क्रोशिया। तो इस रो को हमें इसी तरह से हमें कंप्लीट करना है। ये रो भी हमने कंप्लीट कर ली। इस तरह से इसका लुक आएगा। अब हम यहाँ पे स्लिप स्टिच से जोड़ने के बाद लास्ट में फिर हम उनको कट कर लेंगे। फिर हम गैप में दूसरे कलर के उनको हम जोड़ेंगे। यहाँ पे दूसरे कलर के ऊन जोड़ने के बाद अब हम यहाँ पे तीन चेन बनाएंगे और फिर हम दो डबल क्रोशिया निकालेंगे। तो चेन को मिला के यहाँ पे तीन डबल क्रोशिया हो गई हमारी। और दो चेन लेंगे, फिर इसे हम फिर इधर तीन डबल क्रोशिया और निकालेंगे इसी गैप में। इस रो को हमें इसी तरह से हमें कंप्लीट करना है। तीन डबल क्रोशिया निकालनी है, फिर दो चेन लेना है, फिर उसी गैप में फिर तीन डबल क्रोशिया निकालनी है। फिर दूसरे गैप में जाने के लिए फिर हम यहाँ पे दो डबल क्रोशिया हम बन, दो चेन बनाएंगे। फिर नेक्स्ट गैप में फिर हम निकालेंगे तीन डबल क्रोशिया, फिर दो चेन लेंगे और फिर तीन डबल क्रोशिया निकालेंगे। उसके फिर दो चेन लेके फिर नेक्स्ट गैप में आ जाएंगे। इसी तरह से हमें इस, इसको कंप्लीट करना है। गैप में हमें तीन डबल क्रोशिया, दो चेन और तीन डबल क्रोशिया बनानी है। फिर दो चेन लेके फिर नेक्स्ट गैप में आ जाना है। ये तीन डबल क्रोशिया हो गई है। इस तरह से इसका लुक आएगा। ये तीन डबल क्रोशिया है, दो चेन है, फिर तीन डबल क्रोशिया है, फिर दो चेन लिया हमने, फिर नेक्स्ट गैप में आ गए हैं। फिर यहाँ पे हमने तीन डबल क्रोशिया, फिर दो चेन, फिर तीन डबल क्रोशिया निकाल लिए, फिर दो चेन लेके फिर नेक्स्ट गैप में आ जाएंगे। तो इसी तरह से इस रो को हम कंप्लीट कंप्लीट कर लेंगे। रो भी हमने कंप्लीट कर लिया, इस तरह से इसका लुक आएगा। और अब एक लास्ट रो हम बुनेंगे। तो आपको अगर Thalposh बड़ी चाहिए तो जैसे हमने बारह से हमने स्टार्टिंग की थी तो आप सोलह या अट्ठारह डबल क्रोशिया से बना करके सर्कल में बना करके फिर आप स्टार्ट कर सकते हैं, तो आपका ये Thalposh बड़ा बनेगा।
हम लास्ट रो में बुनेंगे तो यहाँ पे जो हम दूसरा कलर जोड़ेंगे तो जो हमने यहाँ पे तीन डबल क्रोशिया और दो चेन तीन डबल क्रोशिया बनाई थी तो उस दो चेन वाली गैप में यहाँ पर हम जोड़ेंगे दूसरे कलर को। ये देखिए इस पैटर्न के बीच हमने गैप जोड़ा है और फिर तीन चेन बना करके यहाँ पे हम आठ डबल क्रोशिया हम इस गैप में हम निकालेंगे। तो इस लास्ट रो हमें जो हमने नीचे डबल क्रोशिया की बुनाई की है तो उसमें बीच वाले गैप में हमें बनाना है। तो इस गैप में हम टोटल तीन चेन बनाने के बाद हम सात डबल क्रोशिया और बनाएंगे तो आठ डबल क्रोशिया हो जाएगी तीन चेन को मिला करके। इस तरह से हम बना कर देख लेंगे कितनी डबल क्रोशिया बनाने पर हम यहाँ बीच वाले गैप में पहुँच रहे हैं। और फिर इसको यहाँ पे हम सिंगल क्रोशिया से हम जोड़ देंगे इस तरह से। जो गैप है दो पैटर्न के बीच में यहाँ पे, तो इसको इस तरह से यहाँ पे हम सिंगल क्रोशिया से जोड़ेंगे। फिर हमें यहाँ पे इसके बीच में जो दे दो चेन का गैप है नीचे तीन डबल क्रोशिया के बाद उसमें हमें बुनाई करनी है। तो यहाँ पे हम ट्रिपल क्रोशिया बनाएंगे। तो ट्रिपल क्रोशिया बनाने के लिए हम दो लूप लेंगे, फिर हम दो चेन वाली गैप में पहुँचेंगे और ट्रिपल क्रोशिया निकालेंगे, यानी तीन बार हम दो दो फंदे निकालेंगे, दो फंदे एक बार में, दो फंदे दूसरी बार में, दो फंदे तीसरी बार में। तो इस तरह से हम यहाँ पे बना लेंगे इसको। और फिर अब हम इसमें हम सात डबल क्रोशिया हम और बनाएंगे। तब हर बार जब नेक्स्ट पैटर्न में जाएंगे तो पहले हम ट्रिपल क्रोशिया बनाएंगे एक, फिर सात डबल क्रोशिया बनाएंगे। सात डबल क्रोशिया बनाने के बाद उसको सिंगल क्रोशिया से हम बीच में यहाँ पे जोड़ देंगे, जो दो पैटर्न के बीच में गैप है उसमें। देखिए यहाँ पे हम जोड़ेंगे इसको सिंगल क्रोशिया से, दो फंदे जब एक बार में निकलते हैं सिंगल क्रोशिया होती है। फिर हम दो बार लूप लेंगे और नेक्स्ट उसमें जाने के लिए यहाँ पे हम ट्रिपल क्रोशिया हम बनाएंगे। तीन बार में दो दो फंदे निकालने हैं हमें इस तरह से। अब फिर हम इसमें सात डबल क्रोशिया हम निकाल लेंगे, फिर इसको नेक्स्ट बीच में यहाँ पे सिंगल क्रोशिया से जोड़ेंगे, फिर दो बार लूप लेंगे, फिर नेक्स्ट पैटर्न में जाके हम ट्रिपल क्रोशिया बनाएंगे। तो इस तरह से इसका लुक आएगा। तो इसी तरह से हमें इसको कंप्लीट कर लेना है पूरी यहाँ पे रो को। देखिए पूरा हमने कंप्लीट कर लिया है इसको बना करके, बहुत ही खूबसूरत इसका लुक आया है। अब जब हम लास्ट में आएंगे तो सिंगल क्रोशिया से जोड़ने के बाद हम इसको यहाँ पे स्लिप स्टिच से इस तरह से जोड़ देंगे। सिंगल Crochet से पहले जोड़ेंगे, फिर वहाँ जो तीन चेन है उसमें ऊपर वाली फर्स्ट वाली चेन में डाल के इसको स्लिप स्टिच से जोड़ देंगे। फिर उनको हम कट करके गांठ लगा लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, ये Thalposh बन करके पूरी तैयार हो गई है। तो आपको आज की वीडियो कैसी लगी प्लीज़ प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर आपको आज की वीडियो पसंद आई हो तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिएगा अपने फैमिली फ्रेंड्स मेम्बर में। और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। पास में जो बेल आइकन है इसे ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि मेरे आने वाली न्यू वीडियो नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल सके। तो मैं मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट प्रोजेक्ट में। Thank you.